बड़ी खुरारी राजदानी रहपूर से जहाँ पर पंचायास सचीउसंग ने पंचायात और ग्रामिन विकास विबाग के आदेश की प्रतिया को जलाई है विबाग वरा ये आदेश जारी किया गयता है कि 24 गंटे के अंदर काम में लोटने का आदेश दिया गयता नहीं तो नहीं भरतिया सुरू कर दिया जाएगी जिसके आक्रोश में 25 सचीउसंग ने आदेश की प्रतिया जलाई है 25 सचीउसंग ने सरकार को ये भी चितानी दिया कि अगर उनकी मांग पूरा नहीं होता है तो 27 जनुरी को सीय माउस का घिराव कर आतमदा करेंगे तो बड़ी संख्या में सीय माउस का घिराव करेंगे साधे साथ आतमदा भी करेंगे ये बड़ी करतरे मापको 25 सचीउसंग द्वरा ये निर्णाय लिया गया है मैं ये बोलता हूँ कि आई-एस अपसर तो जोह पालतु कुट्ता है उनके सीधा-सीदे बोल रहा हूं हना अउनको समझना था ये उनके बेटे अगर सिख्छा करें क्या बोलते सची और रोजगार साइक होते तो क्या सोचते सिक्षा करवी उनके रिष्टेदारी में हैं हाना इसलिए उनकी पूरी ब्योस्ता हो गई है मैं यह बोलता हूं कि छतिस गड़ में सोतेला भी हो राई यह लोगों का नहीं चलेगा जो आधेस हुआ बर्खास्तगी का हिटलर सा इससे हम घराने वाले नहीं है इनके आधेस की कापी को जलाएंगे अभी अदूसरा बात यह बोलते हैं वह बर्खास कर दे पत को ही समाप्त कर दे ना तो रोजगार साह करें सची रहे पूरे पंचायती राजब्योस्तों को समाप्त करें नहीं यहीं से सरकार चलाए पंच रचीन हरी इनको चला कूल रहा है आई यह सो चला रहे हैं यह सी रूम में बैठ करके कि रोजगार साह कर दे चला रहे हैं उनको यह मालूब होना चाहिए कि पूरे के पूरे 101 परसेंट किसान के बेटे हैं और बेटियां हैं हमाया आगरा करता हूं मानने मुख्यमंत्री से कि वो पास साल नहीं पचीसो साल राज करें उमर भर राज करें और हम उनके कारकरता बनकर काम करेंगे हमको राइनिती करन तो करना नहीं है पर इतना आस्वास करते हैं कि इस बार हमारी डिमान लोग पूरा करती है तो हम आज ही सामको हरताल से वापस जाएंगे नहीं तो 27 करने की बात कई यह सब होगा उसके बाद जो बाते हम नहीं कहना चाहते वह करेंगे योगेश चंद्राकर जिला दक्ष बालोत पूर्व प्रांता दक्ष प्रदेश सचीव संग्शतिस गड़ा यह अभी जो पंचाज बिभाग के जो सचीव है आर प्रसन्ना जी आर प्रसन् कि भी जीतें और अभी आज बैठे हुए हैं वह अपने हर्त लापस अएदि अगर हर्त आल से बापस नहीं आते हैं तो दक्रद्क में शचीव कि नियुक्ति की जाए इस के लिए जो आधेश-प्रसारिद कि अबिदा विरोद में यहां उनका अधेश की प्रतिक्वाग कर सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें अगर वो सजग होकर हमारे मांगों पर सांतिपुर्ण तरीके से सासन जो है मांगों पूरा नहीं करती है तो उगर अंदोलन के लिए हम बाधित हो जाएंगे जिसके संपूर्ण जवाबदारी सासन अंप्रसासन और हमारे सजु साथी आत्म दाहा तक करने से पीछे हटने वाले नहीं है